हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल COMIC WORLD पे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं धनुष कॉमिक्स की पेशकश Chudail Ka Jadu. Chudail Ka Jadu, कथानक व चित्रांकन प्रिंस आर्ट, संपादक ऋषिराज कुशल। वो एक काली मनहूस रात थी। शामनगर के निवासियों के लिए ये बात सन 1600 की है, जब शैतानी ताकतों का राज था। भागो जॉन, काली घाटी की चुड़ैल मुखिया की लड़की को उठाकर ले जा रही है। आधी रात को गूंजी इस चीख ने गांव वालों की नींद खोल डाली। लोग दहशत से अपनी अपनी खिड़कियों से बाहर झांकने लगे। बाहर का नज़ारा देख सभी की आंखें दहशत से गोल हो गईं। कहा जाता है कि हर पाँच साल बाद चुड़ैल गांव की सबसे खूबसूरत लड़की को उठा के ले जाती है और उसके शरीर पे अधिकार कर लेती है, जिससे उसका जादू सदा के लिए चलता रहे। ओह, कितनी भयानक बात है।
बड़े दिनों के बाद कोई इतनी ज्यादा खूबसूरत लड़की हाथ लगी है। जल्दी ही इसका शरीर मेरा होगा।
चुड़ैल की कान फोड़ू और भयंकर हंसी सारी रात गांव वाले सुनते रहे और अपनी जान बचाने के लिए अपने घरों के दरवाजों के पीछे छिपे रहे।
इस हंसी को सुनकर एक आदमी पागल हो गया था। जल्दी से खिड़की बंद कर लो, कहीं वो हम पर ही अपना जादू न कर दे।
लेकिन एक व्यक्ति ऐसा भी था जिसे इस भयानक रात में डर नहीं लग रहा था, क्योंकि इस डर पर उसका प्यार हावी था जो वो अपनी प्यारी बेटी से करता था। ठक ठक,
दरवाजा खोलो, मैं इस गांव का मुखिया सहायता चाहता हूँ। उस चुड़ैल से मेरी बेटी को बचा लो। जल्दी से मेरे साथ चलो इंस्पेक्टर, इससे पहले कि वो चुड़ैल मेरी बेटी को मारे, तुम उसे ढूंढ के खत्म कर दो।
ठीक है, मैं जल्दी से अपनी ड्रेस पहन लूं, फिर हम उस चुड़ैल को ढूंढने चलते हैं। इंस्पेक्टर विजय एक बहादुर और दिल वाला आदमी था। उसकी दिलेरी की चर्चा दूर दूर तक थी। वो मुखिया की लड़की को ढूंढने दूसरे सिपाहियों के साथ चल पड़ा।
ध्यान से जाना बेटे।
डरो मत माँ, हमारी पुलिस पार्टी का अगुवा इंस्पेक्टर विजय है, उसके रहते हमें डर कैसा। मेरे पीछे चले आओ, मुझे रास्ता मालूम है। विजय के पीछे चलते चलते सभी एक भयंकर और खतरनाक जंगल में जा पहुंचे। वातावरण मौत की भयानक गंध से भर उठा। रुको, मैं पहाड़ी की तरफ जाता हूं और बाकी सभी लोग जंगल में तलाश करें। विजय जैसे जैसे पहाड़ी पे चढ़ रहा था, उसका दिल धाड़ धाड़ बज रहा था। डर के मारे उसके चेहरे पे भयानकता पैदा हो गई थी, लेकिन उसके दिल में एक अनोखी ख्वाहिश थी जिससे उसके कदम आगे बढ़ते ही चले जा रहे थे। मैं अब वापस नहीं लौट सकता, मुझे आगे ही बढ़ना है। मैं इसी अवसर की तलाश में तो था, उसके लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ।
शोम शोम शाय शाय उबल उबल बन जा शीटा। उसकी सुंदरता मुझमें आ जाए, उसका शरीर मुझे मिल जाए, उबल उबल जा पीटा।
इस चुड़ैल पे काबू पाना ज़्यादा मुश्किल काम नहीं है। अंधेरे में रहने के कारण ज़रूर ये रोशनी से डरती होगी। इसे अपनी इस मशाल से काबू में कर लूँगा।
आई! इस मशाल को मुझसे दूर ही रखो।
ओ तो ये बात सच्ची थी कि चुड़ैलें आग से डरती हैं। मुझे इससे डरने की क्या ज़रूरत? मुझसे डरने की कोई ज़रूरत नहीं। ये जो लड़की है, ये मेरी मंगेतर है। तुम इसका जो चाहो करो। मैं तुम्हारी ज़िंदगी बख्श दूँगा अगर तुम मेरी इच्छा पूरी कर दो।
तुम्हारी क्या इच्छा है?
कभी ना ख़त्म होने वाली जवानी।
<laughs> तुम बड़े ही कमीने नौजवान हो। अपनी इच्छा के लिए इस जवान लड़की की बलि चढ़ाना चाहते हो।
मुझे अपने अलावा किसी की भी परवाह नहीं। मेरी दिली इच्छा है कि मैं बुढ़ापे को धोखा दे सकूँ। क्या तुम मेरी इच्छा पूरी कर सकोगी?
अगर एक बार मैंने तुम्हारी इच्छा पूरी कर दी तो तुम अपनी इस मशाल के ज़रिए मुझसे अपनी और इच्छाएँ पूरी करवाओगे।
नहीं, मैं ऐसा नहीं करने वाला।
तुम्हारे जैसे आदमी पे मैं कैसे विश्वास कर लूँ? मैं तुम्हें तभी तक जवानी प्रदान करती हूँ जब तक मैं ज़िंदा हूँ। अगर तुम मुझे नुकसान पहुंचाओगे तो खुद को भी नुकसान पहुंचाओगे।
ठीक है, मुझे मंजूर है।
ठीक है विजय कुमार, तुम तब तक जवान और जीवित रहोगे जब तक मैं ज़िंदा हूँ।
अब मैं कुछ भी करने के लिए स्वतंत्र हूँ, क्योंकि मुझे मौत का भय नहीं।
अब तुम्हें दूसरों को ये विश्वास दिलाना होगा कि तुमने मुझे मार डाला, जिससे उन्हें ये शक ना हो कि मैंने मुखिया की लड़की के शरीर पे कब्जा किया हुआ है। इसी बात पे तुम्हारा जीवन निर्भर है।
जब तुम मुखिया की लड़की का शरीर पालोगी, तब मैं तुम्हारे कपड़े ले जाकर गाँव वालों को दिखा दूँगा और उनसे कहूँगा कि मैंने तुम्हें जला दिया। ये तुम्हारे माथे पे क्या है?
तुम्हें इससे क्या लेना देना? जब एक चुड़ैल खुश होती है तब उसके माथे पर बिल्ली का ये निशान उभर आता है। मुझे अपना काम शुरू करना चाहिए। <laughs>
चुड़ैल ने रूप परिवर्तन का अपना कार्यक्रम शुरू कर दिया। विजय कुमार विस्मित नज़रों से चुड़ैल को जादू करता हुआ देख रहा था।
उसकी सुंदरता मुझे मिल जाए।
ध्यान से देखो विजय कुमार, कुछ ही क्षणों में मैं इस खूबसूरत जिस्म की मालिक होऊँगी। अब तुम मेरा टोपा और कपड़े उठा लो। ध्यान रहे, तुम्हें सब लोगों को ये विश्वास दिलाना है कि चुड़ैल मर चुकी है।
शांत चुड़ैल रानी, मैं जानता हूँ मुझे क्या करना है। जैसे जैसे रात ढली, सुबह के समय विजय कुमार खोजी दस्ते से मिला।
देखो मुखिया, वो रहा विजय कुमार और तुम्हारी बेटी को भी साथ ले आया। बेटी, शुक्र है तुम उस चुड़ैल के चंगुल से ज़िंदा बचाई।
मुझे वो दुष्ट चुड़ैल ऊपर एक गुफा में मिल गई। मैंने उसे ज़िंदा जला डाला। ये देखो, ये टोपा और कपड़े उसी के हैं। लेकिन मैंने तो अपने बूढ़ों से सुना है, जब कोई चुड़ैल मरती है तब एक जलती हुई बिल्ली चाँद में से गिरती है। हमने तो कुछ नहीं देखा।
आप सब लोग खोज करने में व्यस्त थे। मैंने और रूपा ने बिल्ली गिरती देखी थी।
हाँ, ये ठीक कह रहे हैं।
अरे बेटी, तुम कांप क्यों रही हो? अब डरने की कोई ज़रूरत नहीं।
डैडी, मैं उस अंधेरी गुफा में कई दिन बंद रही। ये मशाल की रोशनी मुझे परेशान कर रही है।
रूपा की बात नहीं सुनी, मशालें बुझा दो।
श्यामनगर हमेशा तुम्हारा ऋणी रहेगा विजय कुमार, तुम बहादुर हो। दिन शांति से बीत रहे थे और पूरे शहर में शांति का साम्राज्य था। दोपहर का समय था जब मौसम खराब था, तूफ़ान के आसार थे।
रूपा कभी भी घर पे अकेली नहीं रहती। जब तूफ़ान आने वाला हो वो तो बहुत डरती है। रूपा, रूपा, कमाल है, वो मेरी आवाज़ का कोई जवाब नहीं दे रही और ना जाने ये शोर कैसा है, पर छत्ती पे जाकर देखना चाहिए।
वो धीरे धीरे सीढ़ियां चढ़ने लगा। एक अजीब सी घबराहट उसके दिल में बढ़ती जा रही थी। जैसे जैसे उसके कदम उठते वो हैरान परेशान हो रहा था।
बड़ा अजीब सा महसूस हो रहा है, ऐसा कि मैं शब्दों में वर्णन नहीं कर सकता। आई! तुम मेरी बेटी रूपा नहीं हो, तुम चुड़ैल हो।
<laughs> वो तो मैं हूँ ही, लेकिन ये बताने के लिए तुम जीवित नहीं बचोगे।
और फिर पूरे इलाके में एक चीख गूंजी जिसने इलाके के लोगों को अपनी ओर आकर्षित कर लिया। विजय कुमार के साथ सभी मुखिया के घर आ पहुंचे। वहां मुखिया की लाश पड़ी थी और रूपा बुरी तरह रो रही थी। ये किसकी करतूत है रूपा? विजय कुमार की।
विजय कुमार का नाम अचानक ही रूपा के मुंह से निकल गया था। अब वो जानती थी कि अगर अब वो अपने बयान से मुकरेगी तो सभी की नज़रों में आ जाएगी।
तुम ये कैसे कह सकती हो कि खून मैंने किया है?
मैं जानती हूँ ये सत्य है, क्योंकि तुम मेरे पिता से झगड़ पड़े थे। वो तुम्हें मुझे बचाने की एवज में कोई रकम नहीं दे रहे थे। मैंने तुम्हें खुद उन्हें मारते देखा है।
इसकी बातों पे विश्वास मत करो, ये रूपा नहीं है, ये चुड़ैल है, चुड़ैल। मैं सच कह रहा हूँ।
ओए रूपा भला चुड़ैल कैसे हो सकती है? तुमने हमें खुद बताया था कि तुमने उसे मार डाला। तुमने हमें उसका टोपा और कपड़े दिखाए थे। तुम्हारा झूठ तुम्हारे अपराध को साबित करता है। चुड़ैल का उसके साथ किया गया समझौता किसी को भी मालूम नहीं था। अगर उसकी मौत होती तो वो खुद भी मरता, इसीलिए वो चुप ही रहा। शीघ्र ही उसे फांसी की सज़ा सुना दी गई।
जल्दी ही तुम्हें फांसी पे चढ़ा दिया जाएगा। <laughs> बेवकूफ़ों, मैं मर ही नहीं सकता। जल्दी ही तुम्हें पता लग जाएगा और तुम सब मेरे चरणों में गिर पड़ोगे।
ऐसी खौफनाक और दिल दहलाऊ चीख हवा में गूंज उठी। जिसने भी उसे सुना, डर के मारे उसकी हवा निकल गई। विजय कुमार को भी अब ये एहसास होने लगा था कि वो मौत पर तो काबू पा सकता है, लेकिन दर्द पे नहीं।
मैंने आज तक ऐसी चीख नहीं सुनी।
चलो हम बाहर चले, मुझसे तो देखा नहीं जा रहा। और दर्द नहीं सहा जा रहा मुझसे। मेरा सिर न, न, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। म, म, मेरा सिर।
रस्सी के फंदे से उसकी गर्दन मुड़कर पीछे की तरफ हो गई। फंदे में से उसने अपना सिर निकाला और वो फंदा गले में से निकालकर बाहर की तरफ भागा। गर्दन मुड़ने की वजह से वो आगे नहीं देख पा रहा था। दर्द के मारे उसकी जान निकली जा रही थी।
मुझे यहाँ से बाहर निकलना चाहिए। चुड़ैल ज़रूर मेरी मदद करेगी, लेकिन मैं ये नहीं देख सकता कि मैं कहाँ जा रहा हूँ। हाय, गेट कहाँ है?
अरे उसे देखो तो, वो अभी भी जिंदा है। लगता है वो शैतान बन गया है।
हम बुज़दिलों की तरह नहीं खड़े रह सकते। इससे पहले कि वो किसी को नुकसान पहुंचाए, हमें उसे पकड़ लेना चाहिए।
नहीं, मुझे जाने दो, मुझे रूपा से मिलना है।
नहीं, उस बेचारी लड़की को तुम नुकसान नहीं पहुंचा सकते।
आग, आग।
मैं देख नहीं सकता। आई।
हे भगवान।
आग की लपलपाती लपटें उसके शरीर पर बुरी तरह लिपट गईं। उसका शरीर जलने लगा, लेकिन मौत उसे नहीं आई।
वो आदमी जिसने अमरता पाने के लिए एक खूबसूरत लड़की की बलि उस चुड़ैल के आगे चढ़ा दी, अब दर्द के मारे मरा जा रहा था। उसका सारा शरीर जल जल कर हड्डियों के ढांचे में बदला जा रहा था। दर्द उससे बर्दाश्त नहीं हो रहा था। अब तो बस वो एक ही शब्द चिल्ला रहा था,
मौत मौत।
उसका हर अगला कदम पिछले कदम से भयावह होता था। दर्द के मारे उसका जिस्म फटा जा रहा था। वो उस जगह से बाहर निकलकर गांव में आया।
वही वही मुझे मौत दे सकती है, वही।
रूपा, रूपा, तुम कहाँ हो रूपा? वो मुझे सुन रही है लेकिन जवाब नहीं दे रही। जरूर वो परछत्ती पर होगी। मैं और ज्यादा देर तक दर्द सहन नहीं कर सकता। उसे मुझे आजाद करना होगा। क्या चाहिए तुम्हें? क्या तुम्हें पता नहीं मैं व्यस्त हूँ? तुम्हें मेरी सहायता करनी होगी।
रूपा, मुझे माफ कर दो, अपना जादू मुझ पर से उठा लो, मुझे मौत दे दो। सुन रही हो, मुझे मौत चाहिए।
<laughs> मौत? तुम तब तक नहीं मर सकते जब तक मैं नहीं मरती, और मैं अभी मरना नहीं चाहती। तब ठीक है, मैं तुम्हें मार डालूंगा चुड़ैल। बेवकूफ, तू हम दोनों को मार डालेगा। तुम अब मुझे रोक नहीं सकती। एक समय था जब मैं अमर रहना चाहता था, लेकिन अब मुझे मौत चाहिए, मौत।
और फिर जैसे ही आग ने चुड़ैल के शरीर को पकड़ा, विजय कुमार की मौत आ गई। मौत के हाथों उसे मुक्ति मिल गई और चुड़ैल जलने लगी। और लोगों ने चुड़ैल के चीखने की आवाज़ सुनी, जो विजय कुमार के पीछे पीछे भागे थे।
ये चीख की आवाज तो मुखिया के घर से आ रही है। अरे चांद को देखो, बिल्ली गिर रही है।
रूपा चुड़ैल थी।
चुड़ैल के मरते ही लोगों ने राहत की सांस ली। अब वे समझ गए थे कि विजय कुमार और चुड़ैल ने क्या सौदा किया था। अब दुष्ट आत्मा हमेशा के लिए जा चुकी थी। समाप्त। तो दोस्तों, ये थी धनुष कॉमिक्स की पेशकश Chudail Ka Jadu. अगली कोई कॉमिक्स लेकर जल्द ही मैं आप लोगों के सामने फिर हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए धन्यवाद।